नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए एमपी बोर्ड कक्षा नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं हिंदी विषय के अंतर्गत हिंदी साहित्य में हम एक महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। तो यह प्रश्न कुछ इस प्रकार से जो परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो प्रश्न देखो आपके सामने दिया है कि आधुनिक काव्य की चार विशेषताएं, जिसे प्रवृत्तियां भी कहते हैं, लिखते हुए कवियों के नाम लिखिए। यानी इसमें यह कहा गया कि आधुनिक काल की, यानी आधुनिक काल की काव्य या कविता की चार विशेषताएं अथवा प्रवृत्तियां लिखिए और साथ में कवियों के नाम और उनकी रचनाएं भी लिख सकते हैं। ठीक है, इसमें कवियों के नाम सिर्फ दिए, लेकिन हम उसमें रचनाएं भी शामिल कर लेते हैं। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो उत्तर आपको किस तरह से लिखना होगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे, उत्तर को काले पेन से लिख लेंगे। मैंने यहाँ लाल पेन से लिखना है, आप लाल पेन का प्रयोग बिल्कुल ना करें। आधुनिक काव्य की चार विशेषताएं इस प्रकार हैं। तो पहला, राष्ट्र प्रेम की भावना। इस युग के कवियों ने अपनी रचनाओं में राष्ट्र प्रेम के गौरव का चित्रण किया है। भारत के प्राचीन स्वर्ण एवं संस्कृत का वर्णन किया है। देखो, इसमें कहा गया कि इस युग के जितने भी कवि हुए उन्होंने देश प्रेम के प्रति उनका लगाव बहुत रहा, इसलिए अपनी रचनाओं में भर भर के देश प्रेम क्या किया उसमें लिखा। यानी जो भारत का स्वर्णिम समय था उसका भी उल्लेख उन्होंने किया है, और जो भारत की विशेषताएं थीं और जो अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने खड़े होकर उनका विरोध भी किया है। लोगों को और लोगों के अंदर राष्ट्र प्रेम की भावना को प्रेरित और जगाने के लिए इन्होंने खूब कविताएं लिखी हैं। अगला फिर आता है आपका बिंदु नंबर तीसरा, दूसरा। तो दूसरा आपका बिंदु इस प्रकार से आपके सामने रहा। तो दूसरे में कहा गया है कि सामाजिक जागरूकता की भावना। इस काव्य के कवियों ने समाज में फैली बुराइयों जैसी जात पात, ऊंच नीच, बाल विवाह एवं छुआछूत के प्रति समाज को जगाने का प्रयास किया है। तो इसको आप समझ लो, इस युग के जितने भी कवि हुए हैं उन्होंने क्या किया कि समाज में उस समय बहुत सारी बुराइयां थी, जात पात, ऊंच नीच, अंधविश्वास, बाय आडंबर, ऐसी कई कुरीतियां और बुराइयां थीं। ठीक है, सिर्फ इन्होंने बुराइयों का विरोध किया, सारी चीजों का विरोध नहीं किया। तो जितनी भी बुराइयां थी, जैसे छुआछूत, आपस में लोग छुआछूत मानते हैं, अमीर गरीब मानते हैं, ऊंच नीच मानते हैं, जात पात मानते हैं, तो इन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से इसे दूर करने का प्रयास किया है। अब आता है आपका बिंदु नंबर तीसरा। तो तीसरा आपका बिंदु इस प्रकार आपके सामने रहा। इसको हम थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, बड़ा और कर लेते हैं। ये हो गया बड़ा इस तरह से।
ये रहा। तो बिंदु नंबर चार आपके सामने इस प्रकार से दिया हुआ दिया कि मुक्तक छंदों का प्रयोग, इस युग के कवियों ने छंद के बंधन से मुक्त होकर रचनाएँ शुरू की थी। यानी इस, देखो, इससे पहले जब जो भाग भक्ति काल था, आदि काल था और रीत काल था, हालाँकि भक्ति काल और रीत काल यानी और उससे पहले यानी आदिकाल, आदिकाल, भक्ति काल, रीत काल, इस युग में किसका कविताएँ कैसी लिखी जाती थी? छंदों को आधार मानकर। तो दोहा, चौपाई, सोरठा छंद में लिखी जाती थी। और छंदों में क्या होती थी? निश्चित संख्या होती थी, चाहे वर्णों की संख्या हो या मात्राओं की। लेकिन बाद के जो कवि हुए उन्हें छंदों में क्या समस्या आई, तो उन्होंने क्या किया कि बिना छंद की ही कविताएँ लिखनी शुरू कर दी। तो ये मुक्त छंद आधुनिक काल की ही then है, आधुनिक काल में ही बिना छंदों वाली कविताएँ शुरू हो गई। और जैसे ही छंदन, छंद का बंधन मुक्त हुआ, यानी छंद की जहाँ अनिवार्यता समाप्त हुई, फिर तो कवियों की बाढ़ आ गई, क्योंकि यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं है। उसके बाद आता है आपका बिंदु नंबर पांच। देखो पूछे चार गए, लेकिन मैंने यहाँ पर पांच प्रस्तुत की हैं, ठीक है, जो आपको सरल लगे वो कर सकते हो। गरीब और किसानों के प्रति सहानुभूति, इस काल के कवियों ने किसानों और दलितों के प्रति होने वाले शोषण का विरोध करते हैं, कवि उनके प्रति सहानुभूति रखते हैं। यानी इस काल में जितने भी कवि हुए हैं उन्होंने क्या, जो गरीब है, किसान है, मजदूर वर्ग है, दलित वर्ग है, उनका इन्होंने पक्ष लिया और जो इनका शोषण करते हैं उनका इन्होंने खूब मुखर होकर विरोध किया। कुल मिलाकर इस युग के जितने भी कवि हुए आधुनिक काल के, आधुनिक काल में तो अब भी चल रहा, जितने भी कवि हैं उन्होंने हमेशा गरीबों, दबे कुचले लोगों का ही पक्ष और समर्थन तथा उनके प्रति सहानुभूति रखी है और जो उनका शोषण करते उनसे हमेशा ये टक्कर लेते नजर आए हैं। तो ये हो गए आपकी क्या, ये रही विशेषताएं। अब आती हैं आपकी इस युग के कवि और उनकी रचनाएं। तो आधुनिक काल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं, तो ये देखो क्रमांक कवि रचनाएं। तो सबसे पहले आता है पहला भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इन्होंने प्रेम फुलवारी और प्रेम सरोवर, यानी लिखी तो बहुत सारी, मैंने यहाँ पर दो लिए सिर्फ, ठीक है। परीक्षा में यही रहता है, एक या दो पूछी जाती हैं। अब अगला आता है तो इसको हम ऊपर कर देते हैं। अब हम शुरू करते हैं दूसरा, सुभद्रा कुमारी चौहान, त्रिधारा मुकुल। तीसरा जयशंकर प्रसाद, झरना आंसू कामायनी। उसके बाद फिर आता है अगला नागार्जुन, युगधारा तुमने कहा था। पांचवा दिया अज्ञेय हरी घास पर छड़भर। फिर छठवां दिया सर्वेश्वर दयाल संग सक्सेना और उनकी रचनाएं दी हैं काठ की घंटियां और खूंटियों पर टंगे लोग। तो ये देखो हो गई आपकी आधुनिक काल की पांच विशेषताएं। परीक्षा में दो तीन चार पांच ऐसी पूछी जाती हैं, तो मैंने यहाँ संक्षेप में सिर्फ रखा है, ठीक। और मुख्य जो प्रमुख कवि हैं उनके एक एक नाम दे दिए और उनकी एक या दो रचनाएं दे दी हैं, जो परीक्षा बोर्ड की दृष्टि से इतना काफी है, इससे ज्यादा लिखने की पूछा भी नहीं जाता है। ठीक है, तो अगर किसी प्रकार की कोई समस्या हो, डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। हिंदी विषय से यानी एमपी बोर्ड हो, CBSE board, UP board, Maharashtra board, किसी भी बोर्ड के हिंदी में समस्या तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक आप खुश और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।